दोस्तों सब्सक्राइब करें थंडर वर्ड चेनल को और इस घंटे को दबा कर हमारी वीडियो सबसे पहले देखें घ्लो गाइज वेलकम टू दा थंडर वर्ड दोस्तों धरती पर हमेशा सही अजीब और गरेब घटनाई होती रहती हैं आज हम एक एसाइ घंटनाएं के बारे हम बात करने वाले हैं जो किस हत्में बहुत ही अजीब हैं तो ज्यादा जान निकलि इस वीडियो को सुरू से लिकल लाश्त दो कजरू करते हैं दोस्तों क्या आपने कभी किसे को डंक्स करते करते मरते होई देखाए दूस्तों जहाँ तक मुझे लगता है कि डंक्स करता है ये कोई इंसान बेऊ सा सकता है बट मर नहीं सकता मैं सिंपल डंक्स की बात कर रहा हूँ नहीं तो कोई महाल लग होगे जो हिपाप और बीबोईंग सोच रहे होंगे ओके तो आज से पांतों साल पहले बहुँ सारे लोग नास्ते नास्ते मर गए थें तो चले मैं तुमको इस गटना के बारे में सुरू से बताता हूँ साल 1518 में रोमा समराजय के दोरान स्टार्सबग अलसेस में जुलाए महीने में एक प्लेग की सुरुवात हुई जिसे हम डंसिंग प्लेग भी कह सकते हैं एक दिन स्टार्सबग अलसेस में ट्रोफिया नाम के एक औरत अचनक सडकों पे नासने लग गई और वो लगातर पांस दिन तक नासती रही फिर कुछ दिनों के बाद वहाँ के गाउं की लोगों ने ट्रोफिया के साथ डंस करना सुरू कर दिया और धीरे धीरे गाउं के सारे लोग ट्रोफिया के साथ सडकों पे नासने लग गए उन गावालों की रिष्टेदारों को ये समझ में नहा रहा था क्या खेरकार ये हो क्या रहा है वो लोग सोच रहे थे कि ये साले सटक पे मुझरा क्यों कर रहे हैं बट बाद में ज़्यादा डंग्स करने के और जैसे धीरे धीरे लोगों की मोध होने लगी फिर उन गावालों की रिष्टेदारों ने अपने रिष्टेदारों के बचाने के लिए उनसे जोबन पड़ा वो सब किया उन्होंने डॉक्टर से पूस्ट नाच की पर डोक्टोनों का कहिना था कि जब ये लोग नाज-नाज के ठक जाएंगे तब ये सब कुछ सही हो जाएंगा लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ उल्टा और ज्यादा मातरा में लोग मर रहे थें सेकड़ों की तादात में लोग मर गएं और कुछ लोग बेवस हो गएं करीब तीन महीन तक डंसिंग फ्लेग रहा और अचनेक रहसे में तरीके से कायब हो गया जिसके बारे में जानने के लिए कुछ वेकियानिकों ने रिसर्च की और उनका पता चला कि ये फ्लेग उस एरिया में फेला था जिस एरिया में गरी भी, भूकमरी, बेरोजगरी जैसी परीशानियों से लोग जूंज रहे थे और उन्होंने अंद विस्वास में आकर ऐसा काम किया कोई भी इस घटना को सट्टिक तरीके से नहीं बता सकता क्योंकि पुराने समय में मेडिकल साइस इतना एडवांस नहीं था कि सब कुछ सट्टिक तरीके से बता सकें और आज के वेक्यानिक सिर्फ पुराने डेटा कलेक्ट करके आंदा जैसे ही कुछ बता सकते हैं बट सट्टिक तरीके से कोई नहीं बता सकता कि आखिर डांक सिंग प्लेग वहाँ पे आया केस है So guys, I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक जोरू से कर देना और अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को सेर कर देना और एस वीडियो पसंद देखने के लिए चैनल के सुब्सक्राइब जूरू से कर लेना और हाँ दोस्तों आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पर फोलो कर सकते हैं लिंक डिस्क्रिब्सन में दिया हुँआ है हुआ!